है दोस्तों विल्कम टो माई चैनल क्रेटिव सागर और आज हम करने वाले हैं हमारी फोन की अन्बॉक्सिंग जी हाँ दोस्तों आज हमारे पास एक दूसरा पावरफुल फोन है जो है रियल्मी के और से रियल्मी एक्स ट्री और पिछले दिन हम लोगों ने और एक वीडियो अपलोड किये थे अन्बॉक्सिंग वाला जो था रियल्मी 7 का आई होब के आप वो देख चुके हैं अगर नहीं देखे तो कोई बात नहीं है हम वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे आप जाके वो भी चिप कर सकते हो और ये जो फोन है ये एक फ् क्या फीचार्स आपको ये सेट के साथ मिल रहा है और क्या क्या एक्सेसोरिस फोन के साथ आ रहा है और फोन का स्पेसिफिकेशन भी तो चलो शुरू करते हैं आज की फोन की अन्बॉक्सिंग तो पहले हम इसको काट लेते हैं निकल जबाई ओ भाई देखिए दोस्तों रियल्मी के और से रियल्मी एक्स ट्री अच्छा लग रहा है ना दुस्तों चलो इसको खोल लेते हैं फटाफट से चलो भाई हमने तो इसका बस तरहन कर लिया आप ही बाड़ी है फोन का बॉक्सिंग का अच्छा चलो पीछे देख लेते हैं कि फोन के साथ क्या क्या आ रहा है यह यह आ रहा है स्नैपडरगन 855 प्लास हाइपर बूस्ट प्रोसेसर के साथ और जो है इन डिस्प्ले सेलफी कैमेरा है दोस्तो तो चलो फटाफट से फोन का भी लूप देख लेते हैं भाई पुरा पिला पिला कर दिया आज यूजवल आपको सेट के साथ मिल रहा है वही ब्लैक कलर का एक सिलिकन कावर कुछ पेपर्स और हमारा फोन चलो अभी इसको साइड में रख देते हैं और देखते हैं क्या क्या और है आज इूजवल आपको मिल रहा एक 30 वर्ट डर्ट चार्जर विद यूएजवी सी टाइप केबल और कुछ नहीं है दूस्तो इसको साइड में रख देते हैं अब यह फोन को निकाल लेते हैं ओ भाई कई मस्त लुक है भाई फोन का देख सकते हो इसमें न एक ग्रेडियन जैसा पीछे जो है वो ब्लू कलर का ग्रेडियन जैसे बना हुआ है अच्छा दिखा है और यह पकरते वक्त हाथ में एक अच्छा से ग्रीप हो जाता है हाथ में लगड़ा है कि हां भाई एक फोन तो है हमारे हाथ में और इसका भाई लूप भी बहुत सही है लेकिन फोन थोड़ा सा हेवी लगड़ा है चलो इसको फटा-फट से on कर लेते हैं अभी ये on हो गया है अभी इसको sit up कर लेते हैं वेलकम रियल्मी यू आई लो भाई चालू हो गया अभी बात करते हैं कि फोन के फीचर्स के बारे में क्या-क्या रियल्मी ने डाला है ये फोन में ये फोन जो आप देख रहे हो ये 8GB 128GB की वैरियेशन में लिया हुआ है इसका जो डिस्प्ले साइज है वो 6.57 इंचीस फू वो 4200mH का बैटरी है उसके साथ आपको मिल रहा है क्वान क्लम स्नैप ड्रागन 855 प्लास प्रोसेसर जो की 2.9 GHz का है और वो उक्टाकॉर प्रोसेसर है जीपीउ डाला हुआ है एड्रिनो 640 और इसमें सबसे अच्छी बात ये है कि इसमें लिक्वीट कूलिंग सिस्टेम है जो आपको फोन को ठंडा रखने के लिए बहुत काम के चीज़ है जब आप बहुत देर तक गेम खिलते हैं फोन तो मानो जैसे इस्तरी बन जाता है आईरन बन जाता है तो वो प्रोब्लम आपको फिट से फेस करना नहीं होगा क्योंकि ये जो लिक्वीट कूलिंग सिस् 12 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल इसमें जो है ये आल्टरा इमेज स्टेबिलाइज़ेशन के साथ आता है 4K वीडियो रिकॉर्डिंग करता है और इसका जो सेकंडरी कैमेरा है जो इन्डेस प्ले कैमेरा है आप देख सकते हो यहाँ पे ये दो कैमेरा बना हुआ है वो है 16 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल के साथ और इसका जो फ्रेम रेड है वो 30 fps टू 60 fps है चलो आप बात करते हैं फोन की स्पेसिफिकेशन के बारे में देख लेते हैं फोन के साथ क्या-क्या है जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पे Android वर्शन 10 मिल रहा है Realme UI है और इसके साथ 128 GB जो मेमोरी है उसमें आपको 111 GB तक आपको यूज करने को मिलेगा यहाँ पे कोई dedicated card slot नहीं है तो आपको इसका जो मेमोरी है उसको expand करने को नहीं मिलेगा सिर्फ आपको आप इसके यह mobile के साथ दो SIM ही यूज कर सकते हो और इसका जो और यह जो set है ना दोस्तो इसमें यह सिर्फ type C port डाला हुआ है पीछे की तरह जैक अलग से 3.5 mm का नहीं मिलेगा तो आइदर आपको एक port type C से 3.5 mm converter jack खरिदना होगा या तो आपको इसके साथ Bluetooth headphone connect करना होगा क्योंकि दूसरा कोई option आपको यहाँ पे नहीं दिखने को मिलेगा पीछे की तरफ आपको मिलेगा speaker as usual microphone side की तरफ जो है वो है fingerprint sensor with power button उपर की तरफ एक noise cancellation mic second जो है यहाँ पे volume rocker की डाला हुआ है पीछे की तरफ आप देखेंगे तो भाई मैं तो फिदा हो गया एक haptic vibration भी हो रहा है touch के साथ और वो कमाल का हो रहा है मतलब कुछ ज्यादा भी नहीं कुछ कम भी नहीं एक feel जैसा आ रहा है जब भी आप कुछ की प्रेस करोगे ना तो इसका haptic vibration on किया हुआ है by default sit के साथ अब ही बात करते हैं इसका camera को लेके तो जैसे आप देख रहे हैं इसका जो camera है भाई बहुत ही sharp camera है और camera में आपको night mode मिलेगा video, photo, portrait mode, 64 megapixel का mode और mode option में जाके आपको और बाकी साथ option देखने को मिलेगा like time lapse video आप इसमें बना सकते हो, text scanner कर सकते हो, ultra macro shot भी ले सकते हो, slow motion ले सकते हो, इसमें pro mode भी डाला हुआ है और panorama mode भी है और एक बात है दोस्तों के इसमें आपको 20x का zoom मिलेगा, हाँ भाई 20x का zoom वो भी mobile में इसमें stabilization डाला हुआ है उससे आपका picture का quality बहुत ही खास आने बाला है, ऐसे ही मुझे आभी यहाँ पे यह मेरे घड के अंदर का light है उसमें बहुत sharp picture देखने को मिल रहा है इसका जो front side camera है वो भी धासू camera है और होना ही चाहिए भाई 16MP का camera है वो भी dual camera with 8MP wide angle lens के साथ आपको आपको पता चले कि मैं जो बोड रहा हूँ उसके साथ reality में कितना match होता है आप इसका sound सुन सकते हैं बहुत ही जोड़दार का sound है भाई और होना ही चाहिए एक flagship phone में जो जो खासियत होना चाहिए ये phone में सभी कुछ है और ये था हमारा second unboxing video हम इसका review भी डालेंगे एक week के बाद के ये phone कैसे काम करता है और कैसे काम कर रहा है सारे application के साथ तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं वो वीडियो एक हफता बाद आएगा तो तब तक के लिए आप बने रहे हैं हमारे साथ और हम ये जो phone है ये इसका जो price range है ये है 22,999 वाइं लिंक है वो भी description box में डाल देंगे ताकि आप वो link में जाके ये phone को खरिद सकते हैं कुछ भी जानना चाहते है तो आप comment section में comment कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपके question का proper answer देने के लिए अगर आप हमारे channel पे नए हैं तो subscribe ज़रूर कीजिए, bell icon को प्रेस कीजिए ताकि आपको वीडियो के बारे में update और notification मिल सके और अपने दोस्तों के साथ share करना मत भूलिएगा आज के लिए इतना ही था, चलते है, bye bye, good night